हेलो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। और आज हम देखेंगे real life sentence of past simple tense. मतलब हमारे दैनिक बोलचाल में, दैनिक जीवन में जो हम शब्द प्रयोग करते हैं उसमें कुछ मात्र सौ सेंटेंस मैं आपको बताऊंगा। मतलब एज ए एग्जाम्पल की तरह, उदाहरण की तरह आज हम सौ सेंटेंस देखेंगे past simple tense के। क्लियर? और past simple tense को और अच्छे से समझेंगे। जो नए हैं वे जान लें कि प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का full course, reading course, listening course और स्पोकन कोर्स चैनल पर अवेलेबल है, जिसके लिए आपको मेरे चैनल पर जाना होगा। उसके लिए वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करेंगे तो आप चैनल पर पहुंच जाएंगे, जहां पर प्लेलिस्ट पर क्लिक करोगे तो आपको सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें से पावरफुल स्पोकन इंग्लिश कोर्स 2017 पर क्लिक करोगे तो आपको नए कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। तो इन्हें क्रम से ही देखें ताकि हर चीज़ आपको आसानी से समझ में आ जाए। जो नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें यहाँ क्लिक क्लिक करके, और बेल बटन पर जरूर क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास, और हम बनाएंगे past simple tense से हंड्रेड वाक्य। क्लियर? अब सबसे पहले फॉर्मूला रिवाइज कर लें ताकि आपको इस सेंटेंस के स्ट्रक्चर में कोई दिक्कत ना हो। तो हमारा फॉर्मूला है सब्जेक्ट, वर्ब की second form, then other words. Subject, verb की second form, then other words. Clear? सबसे सिंपल फॉर्मूला है past सिंपल का। मैंने खाया, पहला एग्जाम्पल लेते हैं हम। जैसे मैंने खाया, मैं मेरी बात करता हूँ तो सब्जेक्ट में आई और खाने के लिए वर्ब ईट, ईट की सेकेंड फॉर्म एट, तो सेंटेंस हुआ I ate, I ate. Next, तुमने खाया, तो सामने वाले के लिए कहते हैं तो प्रोनाउन आएगा यू, यू एट खाने के लिए ईट और सेकेंड फॉर्म एट, ईट की सेकेंड फॉर्म एट होती है। उसने दो आम खाए, तो सेंटेंस थोड़ा सा बड़ा हुआ। सब्जेक्ट में उसने, मतलब किसी व्यक्ति की बात कर रहे हैं, लड़का है तो ही, लड़की है तो she. He ate two mangoes, उसने खाया, ही एट, उसने दो आम खाए तो कहेंगे ही एट टू मैंगोज। उसने दो आइसक्रीम खाई, he ate two ice cream. Clear? लड़की है तो सी एट टू मैंगोज। उसने मेरी आइसक्रीम खाई, <laughs> ओके, उसने मेरी आइसक्रीम खा ली, she ate my ice cream, she ate my ice cream. She है मीन्स लड़की की बात कर रहे हैं हम।
वरुण तैयार हुआ। वरुण तैयार हुआ। वरुण गॉट रेडी। वर्ब है यहाँ पर गेट और गेट की सेकेंड फॉर्म गॉट। तैयार होने को कहते हैं रेडी। वरुण गॉट रेडी। वह भागा। ही रैन। ही रैन। भागने के लिए, दौड़ने के लिए वर्ब है रन और रन की सेकेंड फॉर्म रैन। उसने देखा। ही सॉ। मैंने भी देखा। आई सॉ टू। भी के लिए सेंटेंस के आखिरी में T double O two. Clear? मैंने भी देखा। I saw. राजू ने भी देखा। राजू सॉ टू। वर्ब है हमारी सी मतलब देखना और इसकी सेकेंड फॉर्म सॉ। वह लेट आया। ही कैम लेट। उसने खाना खाया। She took dinner. She took dinner. Normally खाना खाया तो हम कहेंगे शी टुक फूड, परंतु यदि रात में खाना खाया है तो उसको हम रात के खाने को डिनर कहते हैं। इसलिए यहाँ पे खाने के लिए हमने डिनर शब्द का यूज़ किया है कि शी टुक डिनर, उसने रात में खाना खाया। वंश ने चिल्लाया या वंश चिल्लाया। वंश शाउटेड। रिया ने उसे मारा। रिया ने उसे मारा। Riya beat to him. Riya beat to him. अब राजू को मारा कहेंगे तो हिम की जगह पर राजू आ जाएगा ऑब्जेक्ट में, तो रिया बीट टू राजू। सिया को मारा तो Riya beat to Siya. Clear? और जो नॉर्मली हम हाथ पैर से मारते हैं उसको बीट कहते हैं, और जान से मारने के लिए वर्ब आती है किल। बीट की सेकेंड फॉर्म बीट ही है, बीट बीट बीटन। तुमने दो चॉकलेट ली, कि भाई तुमने दो चॉकलेट ले ली और मेरे पास तो एक ही है, अब क्या? ओके ना, तुमने दो चॉकलेट ली, तब हम कहेंगे you took two chocolates. You took two chocolates. Next, मैं उससे मिला। मैं उससे मिला। I met to him. I met to him.
वह मुझसे मिलकर खुश हुआ। वह मुझसे मिलकर खुश हुआ। He pleased to meet me. He pleased to meet me. खुश होना, प्रसन्न होने के लिए वर्ब आती है प्लीज और सेकेंड फॉर्म हो जाएगी pleased. He pleased to meet me. उसने मेरी शर्ट पहनी। He wore my shirt. He wore my shirt. यहाँ पर वर्ब है वियर मतलब पहनना, उसकी सेकेंड फॉर्म वॉर, तो ही वॉर उसने पहनी मेरी शर्ट, माय शर्ट। मैं कंफ्यूज हो गया। आई कंफ्यूज्ड। आई कंफ्यूज्ड। वह कंफ्यूज हो गया। वह कंफ्यूज हो गया तब कहेंगे ही कंफ्यूज्ड। राहुल कंफ्यूज हो गया। राहुल कंफ्यूज्ड। राहुल कंफ्यूज्ड। मैं बहुत खुश हुआ। कुछ होना, स्थिति में आना के लिए वर्ब रहेगी became, become, sorry verb become और सेकेंड फॉर्म बिकेम मतलब होना या बनना, दो अर्थ निकलते हैं इसके। आई बिकेम वेरी हैप्पी, मैं बहुत खुश हुआ। वह खुश हुआ तो ही बिकेम हैप्पी। राजू खुश हुआ तो कहेंगे राजू बिकेम हैप्पी। रिया निराश हो गई। रिया बिकेम सैड। मैं घबरा गया। I got nervous. I got nervous. Clear? Sir ने मुझे बुलाया और मैं घबरा गया, तब कहेंगे sir called me. Sir called me. Sir ने मुझे बुलाया तो सर कॉल्ड मी। पापा ने मुझे बुलाया, पापा कॉल्ड मी। मम्मी ने मुझे बुलाया, mom called me. Clear? Call मतलब पुकारना या फोन करना। सेकेंड फॉर्म हो जाएगी कॉल्ड। रोहित ने मुझे घर पर फोन किया। Rohit called me at home. यदि बस इतना कहेंगे कि रोहित ने मुझे फ़ोन किया तो रोहित कॉल्ड मी, और घर पर फ़ोन किया तो घर पर के लिए at home. Clear? Rohit called me at home.
रोहित ने मुझे निमंत्रण दिया। Rohit invited me. Rohit ने मुझे निमंत्रण दिया तो रोहित इनवाइटेड मी। इसके आगे हम किस लिए निमंत्रण दिया के लिए, तो हम उसके लिए प्रीपोजिशन फॉर यूज़ करेंगे और जो भी चीज़ के लिए हम बोल सकते हैं। जैसे यहाँ पर बर्थडे पार्टी लिखा हुआ है तो Rohit invited me for birthday party. Rohit invited me for dinner, उसने खाने के लिए मुझे बुलाया। क्लियर? उसने मुझे फ़ोन किया। He called me. यदि राजू ने फ़ोन किया तो क्या बोलेंगे? यस, राजू कॉल्ड मी। उसने राजू को फ़ोन किया, उसने राजू को फ़ोन किया, तब क्या होगा सेंटेंस? यस यस, उसने मतलब ही कॉल्ड राजू। मैंने राजू को फ़ोन किया तो सेंटेंस होगा I called to Raju. I called to Raju. उसने कार चलाई। He drove the car. He drove the car. Verb है हमारी ड्राइव और उसकी second form drove. He drove the car. Hema ने पानी पिया। Hema drank water. Hema drank water. Hema ने cold drink P. Hema drank cold drink. Clear? Hema ने दूध पिया। Hema drank milk. तो इस प्रकार जब हम ये शब्द बार बार सुनते हैं, बार बार पढ़ते हैं, तो अपने आप हमें याद हो जाते हैं, हमारे दिमाग में बैठ जाते हैं। हो सकता है कि आपको बहुत सारे वर्ब और शब्द नए लगे, तो घबराए नहीं। आप जितनी प्रैक्टिस करोगे इंग्लिश में, जितना डूबते जाओगे, आप उतना जल्दी इंग्लिश सीखोगे। आप सीख सकते हो इंग्लिश, ये आप पर ही डिपेंड करता है। यदि आप इंग्लिश सीखना चाहते हो तो आपको मेहनत करनी होगी, आपको ही सीखना होगा, आपको कोई भी नहीं सिखा सकता है। क्लियर? बस आपको मैं गाइड कर सकता हूँ या और कोई आपको केवल गाइड कर सकता है, पर सीखना तो केवल आपको ही है। तो आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। उसने मुझसे पूछा, he asked to me, he asked to me. मैंने उससे एक पेन दिया। देने के लिए वर्ब गिव, गिव की second form gave. I gave him a pen, I gave him a pen. मैंने राज को एक पेन दिया। I gave a pen to Raj. अब हम कहेंगे I gave Raj a pen, ऐसा भी हम कह सकते हैं।
हमने बहुत मज़े किए। We enjoyed lot. We enjoyed lot. बहुत के लिए शब्द यूज़ कर रहे हैं हम लॉट। जैसे हम बोलते हैं thanks lot, बहुत सारा धन्यवाद। वैसे बहुत सारा मज़ा, तो एंजॉय मतलब मज़ा करना होता है, तो इसकी सेकेंड फॉर्म हो जाएगी इंजॉयड, और बहुत के लिए लॉट, तो वी इंजॉयड लॉट। हम वहाँ खेले। We played there. उसने बिल चुकाया। He paid the bill. Bill भरने के लिए, पैसे चुकाने के लिए पे, पे की सेकेंड फॉर्म पेड। हमने होटल में डिनर किया। We took dinner in hotel. We took dinner in hotel मतलब हमने रात का खाना होटल में खाया। हम मंदिर गए। We went temple. हमने पूजा भी की। We worshipped. पूजा करने के लिए वर्ब वर्शिप और वर्ब रहेगी वर्शिप और सेकेंड फॉर्म हो जाएगी वर्शिप्ड, तो वी वर्शिप्ड। राज ने नए कपड़े खरीदे। Raj bought new dress. Nishi ने नई ड्रेस पहनी। Nishi wore new dress. Nishi wore new dress. उसने कार्ड से पेमेंट किया। He made payment through card. He made payment through card. तो वर्ब है यहाँ पर मेक और मेक की सेकेंड फॉर्म मेड, और जिसका अर्थ होता है सामान्य रूप से बनाना, परंतु पेमेंट के साथ जो आजकल हम करते हैं तो सामान्य रूप से मेक वर्ब का यूज़ किया जाता है कि मेक पेमेंट थ्रू कार्ड और through net banking, through SBI. Clear? इस प्रकार से मेक वर्ब का यूज़ किया जाता है। तो सेंटेंस हमारा बिल्कुल सही है कि he made payment through card. Gogi ने शरारत की। Gogi made mischief. Gogi made mischief. कुछ काम किया, ऐसा अर्थ जा रहा है यहाँ पर मेक वर्ब का। उसने स्कूल में डांस किया। He perform dance in school. He performed dance in school मतलब स्कूल के किसी प्रोग्राम में उसने डांस किया।
उसने प्रतियोगिता में भाग लिया, मतलब he took part in competition. He took part in competition. हिस्सा लेना तो वर्ब आएगी टेक। टेक मतलब होता है लेना और पार्ट मतलब हिस्सा, तो टेक की second form took. He took part in competition मतलब प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। मैंने अभियान में भाग लिया, जैसे कि आजकल स्वच्छता अभियान चल रहा है या बहुत सारे जागरूकता अभियान कोई है, awakening programs. So I participate in campaign. Participate करना मतलब किसी चीज़ में भाग लेना या हिस्सा लेना। तो I participated, I participated in campaign, मैंने कैंपेन में भाग लिया। वह आगे चला। He walked ahead. Ahead means आगे। He walked ahead. हमने आराम किया। We took rest. वे चले गए। They went. वे रुके। They stayed. स्टे का मतलब होता है ठहरना या रुकना और second form stayed. They stayed, वे रुके या ठहरे। उसने मूवी देखी। He saw movie. उसने दसवीं पास की। He passed tenth class. उसने कॉलेज में एडमिशन लिया। He took admission in college. He took admission in college. उसने अपनी पढ़ाई वहाँ शुरू करी, तब हम कहेंगे he started his study. He started his study. उसने प्राइवेट कंपनी में जॉब किया। उसने प्राइवेट कंपनी में जॉब किया। He did job in private company. करने के लिए वर्ब है डू और डू की सेकेंड फॉर्म यहाँ पर हमने वर्ब डिड का प्रयोग किया है, तो सब्जेक्ट और ये वर्ब है डिड. क्लियर? तो he did job in private company. वह पुणे में रहा। He lived in Pune. Live means होता है रहना और सेकेंड फॉर्म हो जाएगी लिव्ड, वह रहा या रहता था इन पुणे। उसने बहुत परेशानी का सामना किया। He struggled. He struggled very much, मतलब मुसीबतों का सामना करते हुए आगे बढ़ना स्ट्रगल कहलाता है।
मैंने अपना ग्रेजुएशन डीयू से किया, Delhi University. I did my graduation from DU. मैंने सरकारी स्कूल से पढ़ाई पूरी की। आई कंप्लीटेड माई स्कूलिंग, मतलब स्कूल की शिक्षा को स्कूलिंग कह रहे हैं। I completed, I completed my schooling from government school. Clear. पापा ने मुझे डांटा। Papa scolded me. Papa scolded to me या स्कॉल्डेड मी। मम्मी ने मुझे डांटा। ममा स्कॉल्डेड मी। मम्मी ने पापा को बताया। Mom told to papa. Mom told to papa. Ravan ने सीता जी का हरण किया। क्लियर। तो कुछ इस प्रकार के जो सेंटेंस हैं थोड़े से, वो हमारे दिमाग में आसानी से याद रहते हैं और इन्हीं सेंटेंस की बदौलत हम टेंस को आसानी से याद रख सकते हैं कि टेंस का फॉर्मूला याद रखने के बजाय एक सेंटेंस याद रख लें तो फॉर्मूला आपको अपने आप याद रहेगा। जैसे रावण किडनैप्ड सीता जी, रावण किडनैप्ड सीता जी मतलब रावण हो गया हमारा सब्जेक्ट, किडनैप्ड मतलब वर्ब की second form, then other words, ये हो गया हमारा फॉर्मूला। रावण किडनैप्ड सीता जी, कि रावण ने सीता जी का हरण कर लिया। तो हनुमान जी ने वाटिका नष्ट की, अशोक वाटिका नष्ट की, वाटिका मीन्स गार्डन, तो कहेंगे Hanuman ji destroyed garden, Hanuman ji destroyed garden. फिर क्या हुआ अंत में कि राम जी ने रावण को मारा। Ram ji killed to Ravan, Ram ji killed to Ravan. वे वापस घर को आए और वे सब वापस घर को आ गए, राम लक्ष्मण हनुमान जी और सीता। They came back home, वे वापस घर आ गए। They came back home. मैंने चॉकलेट नहीं खाई। अब हम चालू कर रहे हैं नेगेटिव सेंटेंस यहाँ से। नेगे-, नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए जैसे कि हम देख चुके हैं सब्जेक्ट, देखिए एक मिनट पहले इसका आंसर देख ले फिर एक क्लियर करता हूँ। मैंने चॉकलेट नहीं खाई का इंग्लिश में होगा I did not eat chocolate, I did not eat chocolate. Clear. तो देखें कि नेगेटिव बनाने के लिए डिड नॉट का यूज़ हम करते हैं। डिड नॉट, चाहे सब्जेक्ट कोई भी हो, सब्जेक्ट के बाद क्या लगेगा, डिड नॉट. और दूसरी चीज़ जो आपको नोट करना है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, पहला रूप हम यूज़ करते हैं। तो सब्जेक्ट डिड नॉट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद अदर वर्ड्स। तो ये हुआ हमारा फॉर्मूला। इसी प्रकार से हम नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे। क्लियर? तो नेक्स्ट एग्जाम्पल, उसने मुझे चॉकलेट नहीं दी। He did not give me chocolate. He did not give me chocolate. उसने मुझे पेन नहीं दिया। He did not give me pen. Raj ने मुझे नहीं बताया। Raj didn't tell me. Did not की शॉर्ट फॉर्म होती है डिडंट। क्लियर? तो Raj didn't tell me, tell मतलब होता है बताना, तो वर्ब जो कि फर्स्ट फॉर्म ही रहेगी वर्ब, तो टेल का टेल ही रहेगा। तो Raj didn't tell me, Raj ने मुझे नहीं बताया। मैंने डॉक्टर को नहीं दिखाया। I didn't show to doctor. I didn't show to doctor. Gogi ने दो उत्तर नहीं लिखे, दो उत्तर छोड़ के आगे वो एग्जाम में। Gogi did not write two answers. Clear? Gogi did not write two answers. By mistake यहाँ सब्जेक्ट में ही है, वहां पर होगा Gogi. So please consider it. Gogi did not write two answer. Gogi ने दो उत्तर नहीं लिखे। वह मुझसे नहीं मिला। He did not meet me. He did not meet me. वह मुझसे नहीं मिला। राहुल ने मुझे नहीं देखा। राहुल डिड नॉट या didn't see me. Rahul didn't see me. Rahul ने मुझे नहीं देखा। वह वहां नहीं आ, नहीं गया। वह वहां नहीं गया। He didn't go there. वहां के लिए देयर, जाने के लिए वर्ब गो फर्स्ट फॉर्म में। उसने चोर को नहीं देखा। ही डिडंट या he did not see the thief. He did not see the thief. चाचा पार्टी में नहीं आए। चाचा को कहेंगे इंग्लिश में uncle. So uncle did not come in party. Uncle did not come in party. उसे अच्छे नंबर नहीं मिले। He did not get good marks. पाने के लिए, मिलने के लिए वर्ब होती है गेट। क्लियर? तो he did not get good marks. Tanvi को अच्छी नौकरी नहीं मिली। Tanvi did not get good job या Tanvi didn't get good job.
तुम समय पर नहीं आए। You didn't come on time. दूध वाला आज नहीं आया। दूध वाले को कहेंगे इंग्लिश में मिल्क मैन। तो milkman did not come today. Milkman did not come today. मैंने आज पेपर नहीं पढ़ा। I didn't read newspaper today. I didn't read newspaper today. उसने चाय नहीं बनाई। She didn't make tea. वह अभी तक नहीं आया। He didn't come yet. He didn't come yet. तो अभी तक जो हम हिंदी में यूज़ किया है उसके लिए इंग्लिश में आएगा yet. Y E T, yet. He didn't come yet, वह अभी तक नहीं आया। एक एग्जाम्पल और, उसने अभी तक फ़ोन नहीं किया। He didn't call yet. He didn't call yet. क्या तुमने मेरा मोबाइल देखा? तो अब शुरू हो रहा है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। क्लियर? और इंट्रोगेटिव सेंटेंस को कैसे स्ट्रक्चर होता है देखेंगे। तो पहले एग्जाम्पल कि क्या तुमने मेरा मोबाइल देखा? Did you see my mobile? Did you see my mobile? तो स्ट्रक्चर समझ लें। Did helping verb, फिर उसके बाद you subject, verb है सी जो कि फर्स्ट फॉर्म में है और माय मोबाइल अदर वर्ड्स में है। तो पहले डिड आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और फिर अदर वर्ड्स आएंगे। तो इस प्रकार हम इंट्रोगेटिव बोलेंगे। इंट्रोगेटिव वर्ड है तो सबसे शुरू में आएगा। क्या तुमने कुछ कहा या कुछ बोला? Did you say something? कुछ के लिए समथिंग शब्द का यूज किए रहेंगे। Did you say something? क्या तुमने कुछ कहा? क्या तुमने खाना खाया? Did you take food? क्या तुमने चाय पी? तब कहेंगे did you take tea? Clear? Did you take tea? Did you take coffee? क्या तुमने चावल लिए? Did you take rice? इस प्रकार हम शब्द यूज करेंगे। क्या राजू गया? Did Raju go? Did Raju go? क्या तुमने सुना? क्या तुमने सुना मैंने जो कहा? Did you listen what I said? Did you listen? क्या तुमने सुना? क्या तुमने यह किया? Did you do this? क्या तुमने ये किया? Did you do this?
क्या तुमने क्या कहा? सॉरी, तुमने क्या कहा? क्या, तो क्या के लिए व्हाट, इंटरोगेटिव वर्ड व्हाट। तो व्हाट डिड यू से, तो स्ट्रक्चर देखें, व्हाट इंटरोगेटिव वर्ड, फिर डिड, फिर यू सब्जेक्ट और वर्ब की first form. What did you से, तुमने क्या कहा। उसने क्या खरीदा? What did he buy, what did he buy. क्या के लिए इंटरोगेटिव वर्ड व्हाट का यूज करेंगे। उसने कितने रन बनाए? कितने रन, तो how much run did he score, how much run did he score. Raj को कितना पैसा मिला? हाउ मच मनी, कितना पैसा, how much money did Raj get, how much money did Raj get. उसने कहाँ रखा है, मतलब कोई चीज़, अरे मुझे तो मिल नहीं रही है, उसने कहाँ रखी है, तब हम कहेंगे वेयर डिड ही पुट। कहाँ के लिए इंटरोगेटिव वर्ड वेयर, तो वेयर डिड ही पुट। वह कहाँ बैठा है, मुझे तो दिख ही नहीं रहा है, वह कहाँ बैठा है। Where did he sit, where did he sit. Gogi कब आया? When did Gogi come. कब के लिए इंटरोगेटिव वर्ड व्हेन, समय पूछने के लिए कब के लिए व्हेन, तो when did Gogi come. Train कब आई? When did train arrive, when did train arrive, train कब आई। तुमने यह कैसे जानते हो? तुम, तुम यह कैसे जानते हो या तुम्हें यह कैसे पता है, तब कहेंगे how did you know this, how did you know this. तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि तुम्हें पहले से यह चीज़ कैसे पता है, how did you know this. तुमने अपने कैसे हाथ धुले हैं, तुमने हाथ अपने कैसे धुले हैं, जरा देखो धुले नहीं ढंग से, तब इंग्लिश में कहेंगे how did you wash your hands, how did you wash your hands. तुमने अपना फेस कैसे धोया है, how did you wash your face. तुमने कौन सी मूवी देखी, ये मूवी देखने गए थे तो कौन सी देखी, तो which movie did you see, which movie did you see. उसने कौन सी कार खरीदी, did you know which car did he buy. तुम्हें पता है उसने कौन सी कार खरीदी, तो विच डू यू नो या did you know which car did he buy. उसने कौन सी कार खरीदी, which car did he buy. उसने स्विफ्ट खरीदी, तब हम कहेंगे ही बॉट स्विफ्ट।
यह किसने किया? Who did this? तो हु इंटरोगेटिव वर्ड है, किसने या कौन ने के लिए हु का यूज़ करते हैं तो who subject की तरह होता है, तो यहाँ पर वर्ब की सेकेंड फॉर्म ही आएगी। क्लियर? तो who did this. यहाँ कौन आया? Who came here. तो देखिए सेंटेंस में who subject की तरह है, डिड यहाँ वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, कैम भी यहाँ वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। क्लियर? और दिस और here other words है। Who did this, यह किसने किया? Who came here, यहाँ कौन आया? नेक्स्ट, तुम्हारा फोन किसने चोरा था या चोरी किया था? Who stole your phone, तुम्हारा पेन किसने लिया था? Who stole your pen. तुम्हें किसने बताया? तुम्हें किसने बताया? मुझे नाम तो बताओ जरा। हम्म? तुम्हें किसने बताया? Who told you, who told you, तुम्हें ऐसा किसने बताया? Who told you about me, तुम्हें मेरे बारे में किसने बताया? तो इस वीडियो में बस इतना ही। अच्छा लगा है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, कम से कम लाइक तो कर ही दें। और इस नए देखने वाले इस प्रकार के वीडियो चाहते हैं और देखना चाहते हैं और इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको तुरंत मिलते रहें। Thank you.